Rolling sir.
हाँ जी। हाँ जी, आज हम डिस्कस करेंगे आ, कि interview में कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कैसा होता है, क्या क्या चीज़ें ध्यान देना चाहिए और क्या हमें DAF कैसे रेडी रखना चाहिए, उस पर हम बिल्कुल एकदम डिटेल में समझेंगे इसको और जानेंगे, ठीक है। अब बहुत बार होता है हम आप मॉक दे रहे हैं सभी जगह और सभी जगह जा भी रहे होंगे, लेकिन इसका क्या है ना कि ओवरऑल फीडबैक क्या होना चाहिए, क्या आपको ध्यान रखना है मॉक में, या मॉक में भी कई बार आप कंफ्यूज हो जाते हैं। किसी मॉक में आपको बोलते हैं कि बैठना कैसे है, खड़े कैसे होना है, चलना कैसे है, इसका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। आपके वहाँ पर्सनालिटी टेस्ट है, साथ साथ नॉलेज टेस्ट भी है। कई लोग बोलते हैं कि सिर्फ पर्सनालिटी नॉलेज नहीं है, लेकिन नॉलेज पर्सनालिटी विद नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि आपने पढ़ाई की है, मेंस लिख के आए हैं, जाहिर सी बात है वहाँ से क्वेश्चन पूछेंगे। लेकिन जो मैक्सिमम क्वेश्चन आ रहे हैं, मैक्सिमम टू मैक्सिमम क्वेश्चन हैं, वो आपके DAF से आ रहे हैं, आपके हॉबीज़ से, आपके ऑप्शनल से, और आपने DAF में जो भी भरा है मम्मी पापा का या जिसके बारे में भी, अपनी जॉब के बारे में जो आपने पहले किया है, उन सभी के बारे में क्वेश्चन पूछते हैं। लेकिन आपको तैयार कैसे रखना है, एक तो सभी चीज़ों के लिए एक पर्टिकुलर जब भी आप आंसर दें, पहली चीज़ उसको हमेशा जो उसका आपको लगता है सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये हो सकता है, उस पॉइंट को हमेशा ऊपर रखना चाहिए और उसको ऊपर रखिए, फिर आप आंसर दीजिए उसको। क्योंकि आप नीचे बताते बताते जब उसके 2 3 4 5 पॉइंट पर पहुंचेंगे तब तक आपका हो सकता है कि कंटेंट ख़त्म हो जाए। लेकिन आप अगर बड़ा कंटेंट लास्ट के लिए रखेंगे तो पहला कंटेंट अच्छा होगा नहीं, तो उस कंटेंट को बरकरार रखना है। देन आपको क्या करना है कि जब आप हॉबीज़ बताएं, हॉबीज़ में आपको कम से कम कम से कम अपनी चीज़ों के बारे में थोड़ा नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर आप कभी हॉबीज़ में फंस जाएं कि interview में क्या पूछा जा रहा है, सर इसमें हॉबीज़ में क्या करें और कैसे स्टार्ट करना चाहिए, सो, अगर आपको लगता है कि हॉबीज़ मैंने लिख दी है लेकिन अब I don't know कि how to explain the about the hobbies and what I will say, so आपको अगर ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो आपको क्या करना है, उसमें सीधा ही लिख सकते हो कि sir this is my hobbies, not particular I am doing work on that. Because hobby क्या होती है, हॉबी जब खाली टाइम में होते हैं वही करते हैं, अगर नहीं आता तो की बात है कि जब भी मिलता है मैं खेल लेता हूँ, कभी इसके बारे में या कर लेता हूँ, कभी इसके बारे में मैं ज़्यादा स्टडी की नहीं, क्योंकि मज़ा आता है मुझे बस, अब बैकग्राउंड जानने की मुझे ज़रूरत हुई नहीं है, ये आप कह सकते हैं। लेकिन जब जब आप बिल्कुल ना आए, वैसे आप सब तैयारी कर ही लेते हैं इस चीज़ को। ऑप्शनल में है तो ऑप्शनल के कम से कम कम से कम जो बेसिक चीज़ है, जैसे जियोग्राफी में है तो आप उनके जियोग्राफर के नाम रखिए याद, टाइड्स में या क्लाइमेट चेंज हो रहे हैं उनके बारे में रखिए। और आप थोड़ा सा, क्योंकि आईआर जियोग्राफी से रिलेटेड है तो क्वेश्चन बॉर्डर पे भी पूछा जा सकता है, और आईआर तो आपको बहुत इंपॉर्टेंट ही है।
इसके साथ आपने एथिक्स पढ़ा है और IAS बनने जा रहे हैं तो जाहिर सी बात आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि आपको सिचुएशनल क्वेश्चंस बहुत ज़रूरी है आना, क्योंकि 2 and 3 questions, minimum 3 maximum 5 questions आपके सिचुएशन से पूछे ही जाते हैं कि आप अगर इस सिचुएशन में हैं तो कैसे होगा। और ये अभी बोर्ड में चल भी रहा है, जो बच्चे आ रहे हैं उनसे भी मैं फीडबैक लेता हूँ, बात होती है मेरी, तो यही बता रहे हैं कि सिचुएशन से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। दूसरा इंटरनेशनल करंट अफेयर्स, वहाँ से भी क्वेश्चन, करंट अफेयर्स आप बिल्कुल भी ना छोड़ें, डेली पढ़ें। अगर आपका मॉर्निंग स्लॉट है तो रात में टीवी देख के जाएं, और अगर इवनिंग स्लॉट है तो सुबह का न्यूज़पेपर पढ़ें। अगर नहीं भी पढ़ने का मौका मिलता है तो टीवी देखें, और उसमें से इंटरनेशनल न्यूज़ को भी याद रखना चाहिए। कई बार जैसे यूएसए रसिया में क्या चल रहा है, या इराक सऊदी अरब कहाँ पर क्या चल रहा है, कोई इंटरनेशनल न्यूज़ है तो उसको ज़रूर पढ़ के जाएं, उससे पूछ ही लेते हैं, कोई बहुत अच्छी न्यूज़ रही हो। दूसरा आपका जैसे भारत में क्या-क्या हुआ है अभी तक और क्या चीज़ें उसमें, जैसे जी ट्वेंटी भारत ने होस्ट किया, सी ओ पी ट्वेंटी एट है, राम मंदिर है, ऐसे बड़े-बड़े मुद्दे हैं। और कुछ आपके जजमेंट रहा है जैसे कि महिलाओं की बहुत अप, बराबरी नहीं है, जुडिशरी में बहुत कम है महिलाएं, तो उसके लिए भी आया कि महिलाओं को एक मेंस के बराबर क्यों नहीं रहा, मेन जितने हैं आदमी जितने हैं उतने लोगों, लड़की औरतें भी उतनी होनी चाहिए, तो इस पर भी क्वेश्चन है, तो उस पर भी। दूसरा क्या होता है कि आपके बहुत सारे लोगों के मम्मी पापा एग्रीकल्चर में होते हैं, बहुत सारे लोग उसी फील्ड से आते हैं, या आपके पापा का प्रोफेशन क्या है उस पर भी रेडी होना चाहिए क्वेश्चन। अब क्वेश्चन जब भी दें, देखो कॉन्फिडेंस तभी आता है कि हम जब ये तो सच बोल रहे हों और दूसरा हम उसके बारे में अच्छे से जानते हों। दो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। जैसे आपने क्या किया कि आप वहाँ पर आपको मॉक में 90% जहाँ भी मॉक दे रहे हो वहाँ पर यही बताते हैं कि आप पॉलिश करो अपने ऊपर। मैं कहूँगा पॉलिश बिल्कुल भी मत करो अपने ऊपर, आप नॉलेज पे पॉलिश करिए, अपने बॉडी पे पॉलिश मत करिए, जैसे हो वैसे ही दिखोगे। और जो बातें सच हैं वो आपके जब वहाँ पर पूछे जाएंगे वो आपसे बहुत सीनियर हैं और वहाँ सब आपको बुजुर्ग ही मिलेंगे सारे के सारे, तो उनसे जब छिपाओगे तो कैसे छिप पाएगा? वो सब जानते हैं आपकी आँखों का, आपका बोलने का तरीके से समझ जाएंगे कि you are telling a lie, आप झूठ बोल रहे हैं, आप ठीक नहीं बोल रहे। तो वहीं पर उनको नाराज़ होते हैं, वो आपको दिखाएंगे नहीं नाराज़, लेकिन नंबर्स में आपको दिखा देंगे, जो आप मार्क्स मिलेगा उसमें कम कर देंगे। तो रियलिटी बरकरार रखनी है। आपने 2 साल लग गए तैयारी में, 4 साल लग गए, 5 साल लग गए, नो डाउट। आप बताइए कि UPSC इतना टफ होता है एग्ज़ाम, सो मैं इसमें पूरा टाइम दे रहा था, मेरे पास टाइम और कुछ करने का था नहीं, सो तो मैं क्या करता, मैंने सारा टाइम इसमें दिया, बाकी कुछ करने का मुझे मौका मिला नहीं तो मैंने नहीं किया है। इसके बाद अगर मुझे लगता है ऐसा कुछ ऐसा लगेगा तो मैं कर लूँगा। इस पर काम करिए। वो कहते हैं कि कभी-कभी 5 साल 6 साल आपको लग गए, बीच में आपने क्यों नहीं किया कुछ आए, तो भाई IAS का एग्ज़ाम ही ऐसा है, कि मुझे इसी मन लगा था तो मैंने एक बार किया, नहीं हुआ, मैंने दोबारा फिर से उतनी तैयारी की कि मेरी कमी कहाँ है, मैं उसमें और करूँ। तो यही यही एक आपकी सच्चाई होती है कि मैं ये चीज़ें करूँ, आप सच बोलो। इसके साथ साथ आपका सच्चाई के साथ आपका एक जो आ, जो बोलने का है कॉन्फिडेंस, क्योंकि आप जब सच नहीं बोलोगे ना और आप उसको झूठ में जब अगला क्वेश्चन आएगा तो उसमें आपका कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस लो हो जाएगा। तो उस चीज़ को ठीक रखना है। इसके बाद आपका आता है आ, कि सर आंसर आंसर आप ऐसे दीजिए जैसे आप IAS ऑफिसर बन चुके हैं ऑलरेडी। इसमें डिफरेंस क्या होता है आप देखिएगा, कभी जो आपका दोस्त कभी जो सेलेक्ट हो चुका हो उससे कभी कन्वर्सेशन करिएगा और आप करिएगा कन्वर्सेशन, उसके बात में ना वजन रहेगी, उसके बात में एक एक कन्विंसिंग पावर रहेगी, आपकी बात में वो नहीं होगी। तो आपको वहाँ पर बैठने से पहले, एंट्री करने से पहले आपको सोच लेना है कि मैं IAS ऑफिसर हूँ, मुझे जाना है, बात करनी है, कन्वर्सेशन करना है, तो आपका लेवल बढ़ जाएगा, सोचने का तरीका बदल जाएगा। जैसे कई बार होता है योजनाएँ होती हैं, इम्प्लीमेंट नहीं सही से हो रही हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। आप IAS बनने के बाद कई बार होता है कि 90% मॉक में यही बताते हैं कि हम सर पॉलिसी मेकिंग में जाएंगे, पॉलिसी बनाएंगे। अब आप लोगों को कौन समझाए कि भाई आपको जब जॉब मिलेगी तो आप तुरंत जाते ही पॉलिसी आपको बनाने को नहीं मिलेगी। पहले आप जाओगे एज ए एसडीएम, कहीं पोस्टेड होगे, कुछ छोटी पोस्ट पे जाओगे, फिर एज ए ट्रेनी आप वर्क कर रहे होगे, फिर आप IAS बनोगे, फिर आप वहाँ पर इम्प्लीमेंट कर सकते हो। पॉलिसी बनाने तक आप बुजुर्ग हो चुके होगे, 20-25 साल लगते हैं पॉलिसी बनाने तक पहुँचने तक। तो आप पॉलिसी बनाने का बोलोगे तो पकड़ लेगा कि सब रटा रटाया आ रहा है, जहाँ से आ रहा है, इसे कहाँ का प्रोडक्ट है, कैसा है, वो थोड़ा सा उनके माइंड में बैठ जाता है, एक ही टाइप का आंसर सभी दे रहे हैं। आपको बनाना है कि हम पब्लिक सर्विस देंगे, पब्लिक में मैं पब्लिक की सेवा करूंगा, पब्लिक सर्विस करना चाहता हूं, ये चीज़ें हैं। आपका long term short term goal आता है। कई बार लॉन्ग टर्म में बोल देते हैं सर मेरा IAS बनना लॉन्ग टर्म गोल था, फिर IAS बनने के बाद तो आप जीरो हो गए, आपके पास तो कुछ बचा ही नहीं करने के लिए। तो ये शॉर्ट टर्म गोल होते हैं जो छोटे छोटे आपका अचीवमेंट हो गए। अब इसके बाद क्या करोगे लाइफ में, तो वो आपका आएगा कि लॉन्ग टर्म में मैं क्या सेवा करना चाहता हूँ, लॉन्ग टर्म गोल क्या है। लॉन्ग टर्म में वो रखा जाता है जो आपके लिए बेटर हो, जैसे कि लाइवलीहुड, जीवन यापन लोगों को कैसे सुधार सकते हो। कि मेरा सर मोटो है कि मैं लाइफ में जो भी करूँगा तो ऐसा करूँ कि जिससे मुझे लोग याद रखें, मैं लोगों के लिए अच्छा कर पाऊँ। हमारे देश में गरीबी है, चीज़ें घट रही हैं, तो उसको हम कैसे ऐसा लाएं कि जो गरीब से गरीब आदमी का भी जीवन सुधर सके। तो उसमें एजुकेशन हो सकता है। एजुकेशन में महिलाओं की एजुकेशन सबसे पहले हो सकती है, क्योंकि महिलाएं बेटे के पास ज़्यादा होती हैं, अगर वो एजुकेटेड हैं तो उनके बच्चे भी एजुकेट हो जाएंगे और बहुत ऊपर तक चले जाएंगे। तो एक ये चीज़ आती है, तो हम ऐसे करके इसको आंसर फ्रेम कर सकते हैं। पॉलिसी कैसे, तो आप सोचिए कि अगर पॉलिसी क्यों नहीं इंप्लीमेंट होती, पहले खुद से एनालिसिस करिए आपका क्या तरीका हो सकता है इंप्लीमेंट करने का, अगर वो तरीका बताओगे तो वो चीज़ें। देश के नेशन में डेवलपमेंट की कौन-कौन सी पॉलिसीज आई हैं, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जाएगा, डेवलपमेंट पॉलिसीज के बारे में। और आपसे आपके काम करने के बारे में, आप IAS क्यों बनना चाहते हैं, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इन पर काम करिए। IAS क्यों बनना चाहते हैं, सभी कहते हैं कि हम देश की सेवा करेंगे, आप क्या कुछ अलग करोगे? देश की सेवा तो सभी करते हैं, वो सभी को पता है कि आपके देश की सेवा करोगे, आगे क्या करोगे वो IAS बनने के बाद ही कंफर्म होगा। बट पहले तो आप सही आंसर दीजिए, इथिकल रहिए, चीज़ों को बताइए, रिजिड मत होइए और चीज़ों को आ, कि आ, बहुत आई कांटेक्ट बना के रखिए। जब भी बात करिए तो आई कांटेक्ट होना चाहिए सभी से। दूसरा, आप स्पीड थोड़ा सा कम रखिए बोलने में, बहुत स्पीड नहीं कि आप एकदम बोलते जा रहे हो बोलते जा रहे हो। इसके पीछे रीज़न है। रीज़न क्या है, वहाँ बैठे हैं बुजुर्ग, किसी को सुनाई कम दे रहा है और दूर दूर बैठे होते हैं और आप स्पीड से बोले जा रहे हो, या आपका जो साउंड है वो बड़ा लो है तो उन्हें सुनाई नहीं देगा। वो कहेगा भाई कान में कि थोड़ा सा बोलो और थोड़ा ऊंचा बोलो, फिर आपको बुरा लगेगा, उसको भी फील आएगा। कोई मशीन लगाए बैठा हुआ है, तो जाहिर सी बात है थोड़ा सा अपना इतना रखें कि सुनाई दे उसे। और इसके बाद आपकी स्पीड थोड़ा स्लो हो, क्योंकि जब बुजुर्ग होता है आदमी वो स्लो ही सुनना चाहता है, स्पीड में नहीं सुनना चाहता आपसे। एक वो, और जो नहीं आता उसे सॉरी बोल दें, गेस मत करिए कि सर मैं गेस करूं या मेरे अनुमान से आई थिंक। कई बार ऐसा होता है कि जो आपके सीनियर कभी रहे होंगे, किसी मौके में उसने आई थिंक यूज़ किया है, तो लड़का उसी कॉपी करता है कि मैं अगर आई थिंक बोल दूंगा, एस्टीमेट बोल दूंगा, अनुमान लगा रहा हूँ सर, तो उसी को हम कॉपी कर लेते हैं कि इसका अगर हाईएस्ट मार्क्स आ सकते हैं 193, 194, मेरे भी वही आ जाएंगे। भाई उसका अपना स्टाइल था, हो सकता है उसने इंटरव्यू के टाइम पे चेंज कर दिया हो, उसे सब लोगों ने टोका हो कि भाई आई थिंक आई थिंक जो बोल रहे हो गड़बड़ है। तो मॉक तो मॉक के बाद ही तो फीडबैक जाता है ना, आप तो मॉक के फीडबैक के पहले का इंटरव्यू देख रहे हो, तो फीडबैक के बाद उसने सुधार लिया और वहाँ पर जाके उसने वो चीज़ को यूज़ नहीं किया कि आई थिंक, एस्टीमेट, ये मैं कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ, और आपने उसी चीज़ को पकड़ लिया कि मैं आई थिंक बोलूँगा, मैं एस्टीमेट बोलूँगा तो मेरे मार्क्स बढ़ जाएंगे। ये गलतफहमी है। आप बटन खोल के बैठिए, कोट के लगा के बैठिए, ऐसे इसका कोई फ़र्क नहीं, बस आपका गेस्चर सही होना चाहिए। आप जब एंट्री करो तब आप गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून बोलो। अगर मैम बैठी है सबसे पहले मैम को गुड आफ्टरनून गुड मॉर्निंग बोलो, फिर इसके बाद आप बाकी चेयरमैन को बोलिए, और बैठने को जब तक ना बोला जाए तब तक आप बैठिए नहीं, बैठ जाइए, थैंक यू बोल दीजिए, उठिए, खड़े होइए, थैंक यू बोलिए, फिर चलिए। ये नहीं कि चलते हुए थैंक यू बोल दिए कि सर अब तो हो गया काम, चलो अब चलते हैं, हो गया काम, अब नहीं है मेरा ज़रूरत है यहाँ पर। सो ऐसे नहीं, इन चीज़ों को ध्यान रखना है। अगर इतनी चीज़ें ध्यान दे दी तो आपका बन जाएगा। और डिस्कशन के लिए आप मुझसे इस DAF डिस्कशन या मेरे संपर्क करना है तो आप मुझसे ज़रूर जुड़िएगा। इसमें नंबर मेरा नीचे दिया होगा, मेरा पर्सनल नंबर भी मैं शेयर कर दूंगा, लेकिन ऑफिस का नंबर रहेगा। आप एनी टाइम मुझे कॉल कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं DAF analysis one to one session discussion के लिए, तो आप ज़रूर आइएगा। Okay, thank you, take care, best of luck.